हेलो हेलो एवरीवन, कैसे हैं सारे प्यारे बच्चे? जल्दी से कमेंट सेक्शन में एक प्रेजेंट मैम जल्दी से विश कर दो मुझे, सो that मुझे पता चल जाए कि सबने क्लास को ज्वाइन कर लिया है और हम अपनी क्लास को स्टार्ट कर सकते हैं। सो, जल्दी से सारे बच्चे आ जाओ, लिंक शेयर कर दो सबके साथ कि आज हम फटाफट मैम की क्लास स्टार्ट हो गई है। तो आज हम करने वाले हैं क्या, magnetic effect of electric current के 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कौन से, कितने क्वेश्चन करने वाले? पूरे 10। That will help you to solve question in your term 2 examination. Okay, so पहले भी इससे रिलेटेड एक वीडियो हम कर चुके हैं जिसमें हमने मोस्टली जो क्वेश्चंस थे वो थ्योरी पार्ट के क्वेश्चंस थे, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस नहीं थे। कि लास्ट वाली वीडियो में हमने सीखा था कि मोटर कैसे काम करती है, मोटर क्या होती है, हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट क्या होता है, and these were the some question. So आज हम बेसिकली अपना जो ओरिएंटेशन होगा, अपना जो फोकस होगा, वो बेसिकली अपना 10 मोस्ट एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन की तरफ रखने वाले हैं। एंड कल की क्लास में हम लोगों ने इलेक्ट्रिसिटी के 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करे थे, जिसमें मैंने ट्राई किया था उन 10 क्वेश्चंस में आपके सभी के सभी चैप्टर के कॉन्सेप्ट यूज हो जाएं। ठीक है, सो आई होप आपने वो वीडियो तो देखी होगी। तो आज हम करने वाले हैं magnetic effect of electric current, जो आपका फिजिक्स का दूसरा चैप्टर है जो आपके टर्म 2 में आ रहा है, उसके 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं। सो, चलिए फिर शुरू करते हैं अपनी क्लास को इसी नोट पे। सो, पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, which is which is the most easy question, क्योंकि अगर आप अपने चारों ओर देखोगे तो आपको दिख जाएगा कि यार एक बहुत ही सारे ऐसे अप्लायंसेज हैं जो हमारे heating effect of electric current पे काम करते हैं। क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। सबसे पहले, सबसे पहला स्टेप जो कभी भी आपको क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम होना चाहिए, that is read the question carefully. बिना क्वेश्चन को पढ़े सीधा आंसर करने लग जाओगे तो कभी ना कोई कोई ना कोई मिस्टेक हो ही जाएगी। क्लियर? जल्दीबाजी में आगे नहीं बढ़ना है, अगर ऐसे जल्दी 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 करके आगे बढ़ते रहोगे तो दिक्कत हो जाएगी। True. So the question is, name any two appliances which are based on the application of heating effect of electric current. ठीक है, बता देंगे। सबसे पहले what is heating effect of electric current. So heating effect of electric current basically आपका होता है, let's change the pen colour, we can take, okay ये वाला कलर ले लेते हैं। ठीक है, हीटिंग Effect of electric current basically क्या है? मतलब इसको अगर हम थोड़ा सा इसकी टर्म से ही समझने की कोशिश करें, मान लो एक बच्चा है जिसने साइंस कभी नहीं पढ़ी, उसको सिर्फ इतना पता है कि इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है। सो, अगर हम इसको नॉर्मली समझने की कोशिश करें कि heating effect of electric current, मतलब हमारे इलेक्ट्रिक करंट की वजह से कोई हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस हो रहा है। वो क्यों होता है? जैसे फॉर एग्जाम्पल आप अपने दोनों हाथों को इस तरीके से क्लैप करते रहो, ठीक है, दस मिनट करो, बीस मिनट करो, या मैं कहती हूँ एक या मिनट करो, दो मिनट करो, आप एक दो मिनट के बाद ही रियलाइज़ करोगे कि आपके हाथ थोड़े थोड़े गर्म होने स्टार्ट हो गए हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि जब हमारे दोनों हाथ कोलाइड कर रहे होते हैं तो हमारे जो हाथों की काइनेटिक एनर्जी होती है वो हमारी काइनेटिक एनर्जी कन्वर्ट किस में हो जाती है? हीट, हीटिंग एनर्जी में, मतलब कि हीट प्रोड्यूस होती है उस कोलिजन्स की वजह से। एंड हमें पता है अगर हमारे पास ये कोई भी वायर है, इसमें बहुत सारे आयंस प्रोड्यूस होते हैं, प्रोड्यूस नहीं होते हैं, आयन प्रेजेंट होते हैं, ये हमारे आयंस है। अगर कोई इलेक्ट्रॉन इस वायर से मूव करता है, करंट का मतलब क्या है कि उस वायर में हमारे इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं। अगर ये इलेक्ट्रॉन इस वायर में मूव करता है, सो बेसिकली क्या होता है आपके पास, इलेक्ट्रॉन्स इन आयन से कोलाइड करते हैं, इलेक्ट्रॉन आयन कोलिजन। ये तो है अंदर की बात, मतलब ये एक तरीके का रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस ही हमारा देता है heating effect of electric current. True. तो इसी कोलिजन की वजह से हमारी वायर के अंदर भी हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होता है। अब ऐसा नहीं है कि हर एक वायर आपको बहुत ज़्यादा हीटिंग इफेक्ट दे देगी। सेम टाइम अगर आप दो एग्जाम्पल लेना चाहो, एक तो ले लो आप कॉपर की वायर, कॉपर की, और एक ले लो निक्रोम की वायर। आपकी कॉपर की वायर में तो इतने कोलिजन्स नहीं होंगे, यानी कि उसमें उतना हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस नहीं होगा। सो, अगर आपको हीटिंग इफेक्ट लाना है तो आपको कॉपर की वायर तो नहीं यूज़ करनी पड़ेगी, लेकिन एट द सेम टाइम अगर आप निक्रोम की वायर लोगे, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है, आपकी NCERT की बुक में एक टेबल दी हुई है जिसमें आपको रेजिस्टिविटी की सारी वैल्यूज़ दी हैं, तो आप चेक कर लोगे निक्रोम का बहुत हाई वैल्यू ऑफ रेजिस्टिविटी होता है। व्हाट डज इट मीन? बहुत हाई वैल्यू ऑफ रेजिस्टिविटी होने के कारण उसमें बहुत ज़्यादा heating effect of electric current होता है, हैंस वो वायर जल जाती है, ऐसा लगता है कि वो वायर एक इलेक्ट्रिक बल्ब बन गई है। ट्रू। सो हमें कोई ऐसे दो अप्लायंसेस के नाम देने हैं जो हमारे heating effect of electric current पे काम करते हैं। It is a two mark question जो आपका एग्जाम में आता है, टू मार्क का क्वेश्चन। आपके पास सिंपली दो तरीके हैं, आप सिंपल दो नाम लिखाओ और भाई जय जय टाटा बाय बाय। तो और क्या कर सकते हो आप, थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन दे दो। Heating effect is the effect produced by the collision in electrons and ions, that is up to you. मेरे को लगता है मार्क्स अगर आप सिर्फ अप्लायंस लिख के आओगे तो तो नहीं कटेंगे मार्क्स तो, लेकिन अगर आपको जो हमारे एग्जामिनर होता है उस पर एक बहुत अच्छा इंप्रेशन बनाना है, तो सबसे बेस्ट चीज़ इस चीज़ की होती है, आप क्या करो, थोड़ा थोड़ा उसको एक्स्ट्रा चीज़ें दे दो क्वेश्चन में, ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल bit of the extra thing दे दो ताकि वो इंप्रेस हो जाए, हाँ बच्चे ने आंसर अच्छे से किया है। सो, पहला अप्लायंसेस कौन सा होगा अगर आप देखोगे तो इलेक्ट्रिक गीज़र, इलेक्ट्रिक गीज़र या फिर हमारा इलेक्ट्रिक केटल। और बताते जाओ मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर बताते जाओ। इलेक्ट्रिक केटल और कौन सा होता है हीटिंग इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक का? इलेक्ट्रिक आयरन, केटल हो गई, गीजर हो गया और आयरन हो गई। और बता दो, एक एग्जांपल और लिख दो, इस क्वेश्चन में दो पूछे हम चार लिख देते हैं, पता है तो चार लिख देते हैं, नहीं पता तो फिर दो से भी काम चल जाएगा, ठीक है ना। और किस किस चीज में heating effect of electric current होता है? इमर्शन रोड, इमर्शन रोड जिसको आप घर में रॉड से पानी गर्म करते हो वो, बल्ब, बल्ब भी एक heating effect of electric current का एग्जाम्पल है। ओके, इज इट क्लियर? चलिए, so the second question is this on the screen. इसको अच्छे से पढ़ लो, समझ लो, गिवन लिख लो, डेटा क्या दिया हुआ है, निकालना क्या है, सब कुछ अच्छे से लिखना है। True, the question is an electric oven of 2 kilowatt power rating is operated in a domestic electric, uh, domestic electric circuit 220 volt that has a current rating of 5 ampere. What result do you expe-, expect? Explain. आपको क्या दी हुई है? पावर दी हुई है। सबसे पहले हम यही करेंगे, गिवन लिखेंगे कि गिवन दी हुई है पावर। पावर कितनी दी हुई है? 2 किलोवाट, 2 किलोवाट पावर, ठीक है। वोल्टेज दी हुई है फिर आपके पास कितनी? 220 वोल्ट। अब आपको ये जो करंट गिवन है ना, ये सर्किट का करंट गिवन नहीं है। आप देखोगे अगर आपके क्वेश्चन में इस तरीके की चीज मेंशन होती है कि इलेक्ट्रिकल रेटिंग, इलेक्ट्रिकल रेटिंग नाम का ये जो चीज है इलेक्ट्रिकल रेटिंग, इलेक्ट्रिकल रेटिंग का मतलब होता है क्या? इलेक्ट्रिक रेटिंग का मतलब है 5 एम्पियर। इसका मतलब होता है कि जो डिवाइस है, डिवाइस कैन विदस्टैंड, विदस्टैंड का मतलब क्या होगा कि डिवाइस इतना करंट ले सकता है, इससे ज्यादा करंट अगर सर्किट में आया तो फ्यूज विल ब्लो। ब्लो का मतलब क्या है? ब्लो का मतलब क्या है कि फ्यूज जल जाएगा, ठीक है। अगर इससे ज्यादा करंट आया तो आपके सर्किट में वो जल जाएगा। इलेक्ट्रिकल रेटिंग का मतलब क्या है? आप बाजार से कोई एक, एक डिवाइस लाए, उस पर रेटिंग लिखी हुई है कि इसको 5 एम्पियर है, चाहे वो माइक्रोवेव हो, ओवन हो या फिर कोई बल्ब हो या कुछ हो। लेकिन आपके घर में जैसे ही थोड़ी सी तेज बिजली आती है वैसे ही क्या होता है, वो अप्लायंस खराब हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि उसकी रेटिंग जितनी उसके ऊपर लिखी हुई है ना, उससे ज़्यादा करंट की वैल्यू आ गई।
Which is a bad thing. So इसी के लिए हम क्या करते हैं, इसी के लिए उसकी रेटिंग लगा के रखते हैं। तो अगर पावर इतनी है, वोल्टेज इतनी है, तो फटाफट से power is equals to V into I का फॉर्मूला लगा के करंट की वैल्यू निकाल लेते हैं। अगर ये पावर और ये वोल्टेज दी हुई है तो आखिर हमारा करंट क्या आएगा, फिर उसको कंपेयर कर लेंगे रेटिंग से। रेटिंग से कम होगा तो वो सर्किट इजीली चल जाएगा, अगर रेटिंग से ज़्यादा होगा तो वो सर्किट ब्लो हो जाएगा या फ्यूज विल ब्लो। तो कितनी आएगी, current is equals to power divided by voltage, which is 2 kilo ohm, यानी कि 2 into ten raise to power 3 और 220 वोल्ट। अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा अप्रोक्सीमेटली 9 एम्पियर। चेक कर लेना, अगर गलत हो तो कमेंट सेक्शन में बता देना। चेक जरूर करना है क्योंकि मैडम हमेशा सही नहीं हो सकती, क्योंकि भाई इंसान है, सबसे गलती होती है, कैलकुलेटर नहीं लेके बैठे हैं। तो आपका क्या काम है, सारे के सारे आंसर्स को क्रॉस चेक करके कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताओगे कि एक्चुअल आंसर मैम यही है या आपने गलत लिखा है। सो, हमारी करंट की वैल्यू आई 9 एम्पियर, लेकिन हमें रेटिंग कितनी दी हुई है, इलेक्ट्रिकल रेटिंग दी हुई है 5 ampere. So what result do you expect, explain. यही आएगा आपके पास रीजन कि आपका fuse will blow up because the current rating is 5 ampere and we are giving more current than the current rating. I hope it is clear to you all. Is it clear? All clear? किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी, डाउट पूछ लो। डाउटनट पे डाउट ही तो पूछने आए हो आप लोग, ठीक है, बहुत ही बढ़िया बात। चलिए फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, which is okay, it is a very big question. मतलब पहली चीज तो ये हो गई, क्वेश्चन बड़ा है तो आंसर बहुत छोटा सा होगा, है ना। चलो देखते हैं। A coil of insulated wire is connected to a galvanometer. What would be seen? What would be seen if a bar magnet with its north pole to towards one force of the coil is moved quickly towards it? क्या कह रहा है, एक कॉइल है, एक कॉइल है, चलो ये कॉइल लगा लो, ये एक गैल्वेनोमीटर से कनेक्टेड है। ये क्या है आपकी गैल्वेनोमीटर। आप क्या करोगे, आप अब आप क्या करोगे, यहां से ये क्या करोगे, एक बार मैग्नेट के नॉर्थ पोल को इसके टुवर्ड्स मूव कराओगे, क्विकली मूव टुवर्ड्स इट। हमें पता है अगर हमारे इस तरीके के सर्किट में हम लगाते हैं और ये मैग्नेट को मूव कराते हैं तो हमारे पास एक फिनोमिना आता है। कौन सा फिनोमिना आता है, हम उस फिनोमिना को बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। क्या होता है, जब तुम इस मैग्नेट को इसके इनसाइड से मूव करते हो, मैग्नेट को मूव कराने का क्या मतलब है, इससे एसोसिएटेड मैग्नेटिक फील्ड को चेंज कर रहे हो, क्योंकि इसकी कुछ लाइंस होंगी, इसकी जो लाइंस होंगी जब तुम इससे पास जाओगे तो दूर जाओगे तो इसके ऊपर फर्क पड़ेगा। मान लो तुमने ये मैग्नेट है, इसको अंदर करा बाहर करा, तो मैग्नेट के भी हर एक पॉइंट पे अलग अलग मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू होती है। इसका मतलब ये है कि आप जब सोलेनॉइड से इसको पास कराओगे तो हर एक पॉइंट में क्या होगा, जैसे क्विकली क्विकली मूव कराने का क्या मतलब है, इंस्टेंटेनियसली आप चेंज कर रहे हो पोजीशन, तो क्या होगा कि आपके इससे एसोसिएटेड मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा। और फिर आडे ने बोला था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की कंडीशन में अगर आप एसोसिएटेड मैग्नेटिक फील्ड चेंज करते हो तो आपके पास एक करंट जनरेट होता है। When you when you electromagnetic induction की क्या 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 कंडीशन होती है कि जब तुम क्या करते हो, जब तुम एसोसिएटेड मैग्नेटिक फील्ड यानी कि आप जिस कॉइल के मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करते हो तो there it generates a current, it generates a current in this coil. तो कॉइल में जनरेट करेगा करंट तो गैल्वेनोमीटर में कोई डिफ्लेक्शन आएगी। मान लो नॉर्थ पोल आया तो एक एक साइड में कोई डिफ्लेक्शन आएगी, there will be deflection in one side. अब आपको गैल्वेनोमीटर याद होगा, मैंने आप लोगों को क्लास में पढ़ाया है। गैल्वेनोमीटर का कुछ इस तरीके का होता है, उसके बीच में जीरो होता है, इधर वह वैल्यूज होती हैं, इधर one two three one two three. ऐसा क्यों होता है कि बीच में जीरो है और दोनों side one two three one two three लिख रहा है? क्योंकि गैल्वेनोमीटर की एक प्रॉपर्टी है कि वो डायरेक्शन ऑफ करंट बता सकता है। अगर ये सर्किट में इस तरीके से लगा है और सुई इधर डिफ्लेक्ट कर रही है, इसका मतलब करंट इधर मूव कर रहा है। अगर सुई इधर डिफ्लेक्ट कर रही है तो करंट इधर मूव कर रहा है। और हमें पता है कि अगर हम बार मैग्नेट को इधर लाएंगे, उधर लाएंगे, पास लाएंगे, दूर लाएंगे तो क्या होगा, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन तो शो करेगा, लेकिन अगर एक बारी टुवर्ड्स इट और अवे को मूव करेंगे तो क्या होगा, दोनों बार अलग अलग डिफ्लेक्शन शो होगी। क्यों? क्योंकि दोनों बार अलग अलग डायरेक्शन में करंट मूव करेगा। अगर पहले इस डायरेक्शन में करंट मूव कर रहा है तो उसके बाद उस डायरेक्शन में करंट मूव करेगा। हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि पहले राइट में करंट मूव करेगा या पहले लेफ्ट में करंट मूव करेगा, क्योंकि अभी हमने करंट की डायरेक्शन तय नहीं करी है। हम बस इतना क्विकली और बहुत श्योरली कह सकते हैं कि इसमें डिफ्लेक्शन होगी तो दूसरे केस में जब वो क्विकली अवे मूव करेगा तो the deflection will be in opposite direction.
The direction, uh, deflection will be in opposite direction. Clear है? तीसरा पॉइंट कह रहा है अगर तुम उसको प्लेस कर दोगे एक फेस के पास, तो फिराडे ने हमें, फिराडे ने एक बात और बोली थी कि मूविंग होनी चाहिए, मैग्नेटिक फील्ड चेंजिंग होना चाहिए। अगर तुमने मैग्नेट को इसके अंदर भी रख दिया ना, उससे भी फर्क नहीं पड़ेगा कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, लेकिन मूविंग होना चाहिए। अगर तुम प्लेस कर दोगे, यानी कि थर्ड पार्ट का आंसर क्या होगा, there will be no deflection, क्योंकि कोई चेंज ही नहीं हो रहा है, कोई सर्किट में मैग्नेटिक फील्ड चेंज ही नहीं हो रहा है। ये पहले का आंसर, ये दूसरे का आंसर, ये तीसरे का आंसर। लास्ट में पूछा है नेम द फिनोमिना इन्वॉल्व्ड, कौन सा होगा? फिनोमिना होगा। फिनोमिना का नाम यहाँ लिख रही हूँ, फिनोमिना का नाम लिख रही हूँ E M I short form या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। कूल, सही है बात, समझ में आ गया? Thumbs up, thumbs up, thumbs up देते रहना, ठीक है। Next question is this, let's see what is this question saying. देखते हैं, पढ़ो इस क्वेश्चन को अच्छे से, ध्यान से समझ लो। क्या कह रहा है ये? A charge particle enter at the right angle to the magnetic field. ये हमारा चार्ज पार्टिकल है, इधर आ रहा है, ये हमारा मैग्नेटिक फील्ड है। दूसरी चीज इसने क्या बोला है, what should be the nature of this charge particle, इसका नेचर बताना है। और if it begins to move in a direction point vertically out of the page due to its interaction with the magnetic field. Magnetic field से इंटरेक्ट करके ये आउट ऑफ द पेपर आएगा। दो होते हैं, इनटू द पेपर को हम इससे दिखाते हैं, क्रॉस से इनटू पेपर, और आउट ऑफ द पेपर को ऐसे डॉट से, गोले के अंदर डॉट से दिखाते हैं। तो मैंने डॉट से दिखा दिया, मतलब अगर ये पेपर है तो वो इस तरीके से बाहर की तरफ आ रहा है। और अब क्या बताना है, नेचर ऑफ चार्ज पार्टिकल बताना है। ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करने से पहले हमें दो चीजें पता होनी चाहिए। कौन कौन सी हैं वो दो चीजें, देख लेते हैं। पहली चीज कि करंट, जिस डायरेक्शन में करंट मूव करता है उस डायरेक्शन से अपोजिट होता है इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन, अपोजिट होती है इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन। और अगर चार्ज पॉजिटिव है यानी कि प्रोटॉन है तो वो सेम डायरेक्शन में मूव करता है।
अगर मैं किसी भी तरीके से करंट की डायरेक्शन निकाल लूं और फिर मैच करा लूं, अगर चार्ज पार्टिकल और करंट की डायरेक्शन सेम आ गई तो इसका मतलब जो चार्ज पार्टिकल का नेचर है वो पॉजिटिव नेचर है। लेकिन अगर करंट की डायरेक्शन ऊपर आई और चार्ज पार्टिकल नीचे जा रहा है तो क्या होगा वो कि जो नेचर ऑफ पार्टिकल है वो नेगेटिव होगा। समझ आया? रिपीट कर देती हूँ एक बार ये चीज। क्या बोलना चाह रही हूं मैं कि आपके पास उसने नेचर पूछा है चार्ज पार्टिकल का। दो तरीके के चार्ज पार्टिकल होते हैं, एक होता है पॉजिटिव और एक होता है नेगेटिव। करंट जिस डायरेक्शन में मूव करता है उससे अपोजिट डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन मूव करता है। हमने हमेशा से पढ़ा है कन्वेंशनल करंट की डायरेक्शन और इलेक्ट्रॉन फ्लो की डायरेक्शन अपोजिट होती है, लेकिन प्रोटॉन की डायरेक्शन यानी कि पॉजिटिव पार्टिकल की डायरेक्शन हमेशा चार्ज हमारे करंट की डायरेक्शन में होती है। तो हम करंट की डायरेक्शन निकाल लेते हैं, अगर दोनों की डायरेक्शन सेम आती है क्योंकि चार्ज पार्टिकल की डायरेक्शन दी है, करंट की डायरेक्शन निकाल लेंगे तो हमें पता चल जाएगा अगर दोनों की डायरेक्शन सेम है तो वो वो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है, अगर दोनों की डायरेक्शन सेम नहीं है तो वो नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है। ठीक है, same direction to the current. चलिए फिर अब आपको क्या दिया हुआ है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन दी हुई है ये आपको, किसकी कि जो डायरेक्शन मूव करने की है वो मैग्नेटिक फील्ड में वो दी हुई है आउट ऑफ द पेपर। मतलब मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन पता है, फोर्स पता है उस पर किधर की तरफ लग रहा है, आउट ऑफ द पेपर लग रहा है, फोर्स उस पर आउट ऑफ द पेपर लगेगा तभी तो it will begin to move in the direction out of the page, otherwise it will not. तो हम क्या लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग रूल का यूज करके अपनी करंट की डायरेक्शन निकाल लेते हैं, क्योंकि लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग रूल हमें क्या कहता है कि फोर्स, फील्ड, करंट। हमें तीन चीजें पता निकालने के लिए, करंट की डायरेक्शन निकालने के लिए या फोर्स की डायरेक्शन निकालने के लिए क्या करते हैं कि अपने थंब को तो फोर्स की डायरेक्शन में रखते हैं, फर्स्ट फिंगर को कौन से डायरेक्शन में रखते हैं, इंडेक्स फिंगर को या फर्स्ट फिंगर को, force, field, current, father, mother, child, magnetic field first direction, first finger में और मिडिल फिंगर में करंट। देखते हैं, ये रही हमारी मैग्नेटिक फील्ड की direction, out of the paper यही होगा कि ये अंगूठा बाहर आ रहा है, तो ये होगा हमारा क्या, क्या ये ये फोर्स की डायरेक्शन। तो आप देख रहे हो करंट की डायरेक्शन ये मिडिल फिंगर कहाँ दे रही है, ये करंट की डायरेक्शन इधर आ रही है। ये करंट की डायरेक्शन किससे आ रही है, करंट की direction, current direction is is same as the charge particle.
तो क्या कहेंगे हम कि nature of the particle, nature of the particle क्या है? Nature of charge particle is is positive. ठीक है, मतलब वो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल होगा, क्योंकि क्या होगा, हमारी जो करंट की डायरेक्शन आ रही है वो सेम आ रही है और हमारे पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल करंट की डायरेक्शन में ही मूव करते हैं, इसीलिए हमने प्रिडिक्ट कर लिया कि हमारा वो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल होगा। This is important question, important concept to understand what is going on this in this situation. Clear है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, draw a diagram to represent uniform magnetic field in a given region. Uniform magnetic field किसी भी गिवन रीजन में आपको दिखाने के लिए किस तरीके से बनाना होगा। और बी पार्ट क्या है, list two properties of magnetic field lines. फटाफट ए पार्ट देख लेते हैं। अब हम सभी को पता है कि जो हमारी Magnetic Field Lines हैं उसकी क्राउडनेस या फिर उसका पास पास होना या दूर दूर होना डिसाइड करता है कि मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग है या नहीं है। जितनी फील्ड लाइन पास पास होंगी उतना ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड होगा, जितनी दूर दूर होंगी उतना कम मैग्नेटिक फील्ड होगा। तो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए uniform magnetic field represented by represents by the parallel lines. Parallel जो हमारी पैरेलल फील्ड लाइंस होती है ना, वो हमारा यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड बताती है। इस तरीके से पैरेलल लाइंस आप ड्रॉ कर दोगे, ज़रूरी नहीं है चाहे इस डायरेक्शन में कर दो, चाहे इस डायरेक्शन में कर दो, चाहे अपना इस डायरेक्शन में कर दो, ये मैंडेटरी नहीं है कि आपने डायरेक्शन क्या लगानी है। बस मैंडेटरी क्या है कि ये सारी पैरेलल लाइंस होनी चाहिए, तब भी ये यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड को दर्शाएगा। लिस्ट कर देते हैं प्रॉपर्टीज। पहली प्रॉपर्टी, पहली प्रॉपर्टी है like poles repel and unlike pole attract. और एक और प्रॉपर्टी क्या हो जाएगी, दूसरी प्रॉपर्टी आ जाएगी क्राउडनेस जो है आपकी फील्ड लाइंस की, वो बताती है आपकी रिलेटिव कि क्या रिलेटिव स्ट्रेंथ बताती है। रिलेटिव स्ट्रेंथ का मतलब क्या है कि कहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग है और कहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड वीक है वो बताती है। या फिर दूसरी ये लिख दो, two field lines can never cross each other.
Okay, कोई भी दो प्रॉपर्टी लिखनी है, मैंने ये दो लिख दी, आपको ये और दो लिख देना, it is up to you. Next question is, pole identify करने हैं आपको, कौन से कौन से पोल क्या क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हमें पता है कि नॉर्थ से इमर्ज करती है और साउथ में जाके मर्ज होती है, मतलब बाहर आउटसाइड तो नॉर्थ टू साउथ होती है direction, inside south to north होती है। तो ये सब आउटसाइड है, यहाँ से फील्ड लाइंस निकल रही हैं, यहाँ की तरफ जा रही हैं, इमर्ज यहाँ से हो रही हैं, तो ये होगा नॉर्थ पोल। ये कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा नॉर्थ पोल, और इधर जाके मर्ज हो रही हैं तो ये हो जाएगा साउथ पोल। बस यही लिखना था, बता दिया। इस केस में भी देखो, इधर से निकल रही हैं, इधर से इमर्ज हो रही हैं, इधर मर्ज हो रही हैं, तो ये हो जाएगा नॉर्थ पोल, ये हो जाएगा south pole. Since these are two different magnets, तो इनके दूसरे दूसरे पोल भी बना देंगे, साउथ और नॉर्थ। सब कुछ क्लियर है? अच्छे से क्लियर होना चाहिए तभी कोई बात बनेगी, वरना कोई बात बनने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ ले। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ ये कह रहा है आपसे, अच्छे से देखो समझो तभी आंसर करना। क्या कह रहा है पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे। Observe the figure given below and answer the following question. Figure को ऑब्जर्व करना है, ये है figure. Write the special name given to the coil A B which has many circular turns of insulated copper wire. ये किसकी डेफिनेशन है? किसकी डेफिनेशन है? एन टर्न है आपके कॉपर इंसुलेटेड वायर के, और उनका क्या है, मैनी टर्न्स हैं उसमें, एन टर्न्स है या मैनी टर्न्स है, इसको क्या बोलते हैं? तो स्पेशल नाम क्या दिया गया है, इसको बोलते हैं हम solenoid. Everybody would know this answer कि इसको सोलेनॉइड बोलते हैं। State the nature of the magnetic field inside AB when the current is passed through it. Current pass कर रहा है तो बताओ मैग्नेटिक फील्ड किस तरीके से होता है। ठीक है, हमें पता है कि सोलेनॉइड बार मैग्नेट की तरह बिहेव करती है। सोलेनॉइड हमारी बार मैग्नेट की तरह बिहेव करती है। इसका मतलब क्या होता है, बार मैग्नेट के जो मैग्नेटिक फील्ड होता है कुछ इस तरीके से होता है ना, मतलब पोल्स पे तो स्ट्रांग होता है और और दूर दूर जाते जाओगे तो उतना वीक होता जाता है, उतना वीक होता जाता है। इसका मतलब इनसाइड में क्या नेचर होगा, इनसाइड में यूनिफॉर्म नेचर होगा, यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म होगा। सिंपल आंसर कि अंदर हमारी फील्ड लाइंस जो होती हैं यूनिफॉर्म होती हैं, पैरेलल होती हैं, कुछ भी लिख दो, यूनिफॉर्म, पैरेलल या फिर, या फिर बताओ बताओ और भी कुछ बोलते हैं, यूनिफॉर्म पैरेलल से कल जा, चल जाएगा काम, चल जाएगा। लेकिन अच्छे से आंसर करना है तो आप इसको पहले कंपेयर करके दिखा दो कि solenoid behaves as a bar magnet and inside the solenoid the field lines are parallel and that is why the field is uniform, because parallel field lines हमेशा यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड जताती हैं। जैसे हमने इस वाले क्वेश्चन में करा था, हमें यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड ड्रॉ करना था तो हमने पैरेलल लाइंस ड्रॉ कर दी, तो अंदर इसके भी पैरेलल लाइंस होती हैं, इसका मतलब इसके अंदर यूनिफॉर्म होता है। Redraw the diagram and sketch the pattern of magnetic field through it and around AB. आप लोग तो रीड्रॉ कर लोगे, चलो मैं भी कर देती हूँ। ये है आपकी सोलेनॉइड, कनेक्ट कर लेना इसको सर्किट से क्योंकि वो ज़रूरी है। इसकी फील्ड लाइंस बना दो, किस तरीके से बनती हैं, इस तरीके से, थोड़ी अच्छे से बनाना तुम, अंदर यूनिफॉर्म और कोई डायरेक्शन दिखा दो, ठीक है। तीर भी अच्छे से दिखाना, बिल्कुल जैसे बार मैग्नेट का फिगर बनता है उस तरीके से बनाना है, लेकिन क्या करना है, बार मैग्नेट की जगह ऐसे एक कॉइल लगा देनी है। अच्छे से बना दोगे ना, मेरा तो ये बोर्ड है इसीलिए अच्छे से नहीं बन रहा, आप लोग कॉपी पे बहुत अच्छे से ये अपना डायग्राम ड्रॉ कर लोगे, क्योंकि सभी को पता है बार मैग्नेट ये है, बस इस मैग्नेट की जगह एक कॉइल लगा दो। मैं लगा देती हूँ यहाँ पर, ये जो मैग्नेट है इसकी जगह मैं एक कॉइल लगा देती हूँ और इसके अंदर ऐसे यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जता देती हूँ। हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है list two factors on which the strength of magnetic field produced by A B depends. कराया है, किस किस पे डिपेंड करता है, पहला करंट पे डिपेंड करता है, दूसरा नंबर ऑफ टर्न्स पे डिपेंड करता है, और तीसरा सॉफ्ट आयरन कोर पे भी डिपेंड करता है। चलिए अब जो बच गए हैं वो मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी से बता दो कि एक दो पॉइंट जो बच गए हैं उनका क्या है, कौन कौन से फैक्टर्स हैं।
What is the effect of placing iron core in the coil AB? Iron coil को AB के बीच में यहाँ पर एक कॉइल रखने से क्या होगा? ये जो हमारा पूरा सर्किट है ये हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाएगा। इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है? हमारी टेम्परेरी मैग्नेट, मतलब एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लग जाएगा, क्योंकि इतनी ज़्यादा स्ट्रेंथ बन जाएगी इस जो ये मैग्नेटिक फील्ड जो प्रोड्यूस हो रहा है इसकी इतनी ज़्यादा स्ट्रेंथ हो जाएगी कि it will behave as a electromagnet. Clear? Next question का आंसर भी दे दिया है मैंने। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है कि आप परमानेंट मैग्नेट और इलेक्ट्रोमैग्नेट में डिफरेंस बता दो। पहला मैग्नेट कि it behaves as magnet, electromagnet में जब तक इलेक्ट्रिक करंट पास होता रहेगा तब तक it will behave as a electromagnet. As soon as the current stops it will be like a normal solenoid. Thus it is a temporary. Temporary magnet का मतलब क्या है? जो छोटे टर्म के लिए या कंडीशनल टर्म पे हमारी मैग्नेट बनती है। जैसे कि जब तक करंट पास कराएंगे तब तक तो मैग्नेट की तरह बिहेव करेगी, लेकिन जैसे ही करंट बंद कर देंगे मैग्नेट की तरह बिहेव करना बंद कर देगी। It can not be demagnetise easily, मतलब ये जो परमानेंट मैग्नेट है इसमें परमानेंट मैग्नेटाइजेशन होता है, इसको मैग्नेटाइज डीमैग्नेटाइज करना बहुत मुश्किल है, इसके लिए एफर्ट्स लगते हैं। क्या या तो हीट कर दो या बहुत बार मारते रहो गिराते रहो तभी ये चीज करोगे तो किसी भी चीज की कोई भी प्रॉपर्टी लूज हो जाएगी। Otherwise it is a permanent magnet, ये मैग्नेट कभी भी अपना मैग्नेटिज्म लूज नहीं करती है। दूसरा, इसकी जो है वो स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड होता है और उसकी जो स्ट्रेंथ है आप करंट इंक्रीज करके, नंबर ऑफ टर्न्स इंक्रीज करके, डिक्रीज करके स्ट्रेंथ को वेरी कर सकते हो, मतलब वेरिएबल स्ट्रेंथ है। लेकिन इसकी स्ट्रेंथ हमेशा फिक्स रहती है, फिक्स रहती है यानी कि कैन नॉट बी चेंज और वीक होती है, क्योंकि हम तो इसकी स्ट्रेंथ तो हम चेंज कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास है, हमारे हाथ में है ये चीज़, तो, तो हम इसकी स्ट्रेंथ चेंज कर सकते हैं। तीसरा पॉइंट है कि जो हमारा सोलेनॉइड है उसकी हम पोलैरिटीज चेंज कर सकते हैं। कैसे? अगर पहले करंट ऐसे कर रहे थे, इस डायरेक्शन में फ्लो करा रहे थे, तो हम क्या करेंगे, बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल को अपोजिट कर देंगे। तो हमारे पास जो पहले साउथ पोल की बिहेव, तरह बिहेव करा था वो नॉर्थ की तरह करेगा, और जो नॉर्थ की तरह बिहेव करा था वो साउथ की तरह बिहेव करेगा। लेकिन हम ऐसा इसके साथ नहीं कर सकते परमानेंट मैग्नेट के साथ, क्योंकि हम पोलैरिटी रिवर्स नहीं कर सकते। अब ये मत कहना कि मैग्नेट को उल्टा कर दो मैडम हो जाएगी polarity reverse. It is not, मतलब it is not the thing I am saying. ये बात है कि आप वहीं रखे रखे चीज को आप उसकी पोलैरिटी चेंज नहीं कर सकते। किसकी? परमानेंट मैग्नेट की। आप इलेक्ट्रोमैग्नेट की चेंज कर सकते हो।
ट्रू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलिए। गुड क्वेश्चन, ध्यान से देखो, दिखा बिठाओ अपने दिमाग में कि ये क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। जल्दी से देखो क्या कह रहा है ये question. A student draws three magnetic field lines 1 2 3 of bar magnet with the help of compass needle. Compass needle की हेल्प से उसने क्या करा, इस तरीके की तीन लाइन ड्रॉ करी। कैसे करते हैं, ये आपने नॉर्थ पोल रखा, ये साउथ पोल रखा। अगर मैग्नेट को इस तरीके से इसके पास लाओगे तो ये नॉर्थ नॉर्थ तो रिपेल करेंगे, लेकिन ये दोनों अट्रैक्ट करेंगे। तो ये जो नीडल होगी हमें घूम के क्या डायरेक्शन दे देगी, ये हमें ये डायरेक्शन दे देगी। यहाँ नॉर्थ चला जाएगा, यहाँ साउथ चला जाएगा। इसी तरीके से आप अलग-अलग पोजीशन पे रखोगे तो आपके पास जो इसके चारों ओर का मैग्नेटिक फील्ड है वो आ जाएगा कि किस तरीके से होता है। ठीक है जी, इस तरीके से हम कंपास नीडल से अपना मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू निकाल लेते हैं। दूसरी चीज क्या है, दूसरी चीज क्या है कि इन तीन बच्चों ने कुछ इस तरीके की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बताई। तो अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, क्या इस तरीके की मैग्नेटिक फील्ड लाइन पॉसिबल है? अगर नहीं है तो क्यों नहीं है? What if not, what is? आपको पता है इस तरीके की कॉन्फ़िगरेशन पॉसिबल नहीं है। क्यों नहीं है? Why no? क्योंकि आप देख रहे हो इस पॉइंट पे हमारी two field lines are intersecting. इस पॉइंट को नाम दे दो A. At A two field lines are intersecting. अगर ये दो फील्ड लाइन इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही हैं, इसका मतलब हमने जो प्रॉपर्टी पढ़ी थी that field lines can never intersect, वो वो इनवैलिड हो रही है। तो विच इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि हमारी इस पॉइंट पे अगर हम देखेंगे तो रीज़न क्या होता है कि इस पॉइंट पे अगर हम टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो मेरे पास दो टेंजेंट ड्रॉ होंगे, मतलब एक ही पोजीशन पे ये टेंजेंट क्या देते हैं हमें, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन देते हैं। मतलब एक ही पॉइंट पे दो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होंगी, या फिर अगर आप इधर कंपास रखोगे तो कंपास दो जगह पॉइंट करेगी, which is not possible. So इसीलिए इट इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि हमारी दो field lines are intersecting, which is not possible. Why? Because at that point it will give two direction of magnetic field, which is impossible. हो गया ये क्वेश्चन भी अच्छे से समझ में आया। कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर लिखते रहना कि आपकी तरफ से इसका क्या आंसर होना चाहिए।
ठीक है, सभी बच्चों के आंसर्स आते रहने चाहिए मेरे पास कमेंट सेक्शन में। चलिए next question, and I think this is the last one. या this is the last question, last but not the least. Why not magnetic field lines of force intersect each other? इस क्वेश्चन को हमने अभी अभी दो सेकंड पहले डिस्कस ही किया है, लेकिन अगर आपको इसका आंसर पता है तो लिखोगे कैसे? आप ऐसे करोगे, टू, क्या लिखोगे? Two field lines can never intersect each other because if they intersect it will mean that at that point there is two tangent or two direction of field of magnetic field, which is impossible. ठीक है, यही होगा आपका होलसम आंसर। इतना लिखा होगे बहुत अच्छा होगा। और क्या कर देना, ऐसे दो फील्ड लाइंस को क्रॉस करके दिखा देना, फिर दिखा देना एक डायरेक्शन ये बन जाएगी, ये एक डायरेक्शन ये बन जाएगी, जो क्योंकि टेंजेंट है, टेंजेंट ही डायरेक्शन देते हैं, तो इन टेंजेंट के दो टेंजेंट बन जाएंगे, जिसका मतलब है दो फील्ड लाइंस की डायरेक्शन होंगी, विच इज नॉट पॉसिबल. ठीक है, तो ये थे आपके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस चैप्टर के, जिसमें से I guess most important चीज़ है आपको सबसे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है। सबसे पहले तो प्रॉपर्टीज़ बहुत अच्छे से करनी है, सारी प्रॉपर्टीज़ अच्छे से समझनी है, क्योंकि प्रॉपर्टीज़ से एक ना एक क्वेश्चन तो आना ही आना है। उसके बाद left hand Fleming rule, right hand thumb rule, ये दोनों भी इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रिक मोटर से क्वेश्चन आता ही आता है हर बार, क्या पता इस बार भी आ जाए, नहीं तो इलेक्ट्रिक मोटर से कोई ना कोई क्वेश्चन घुमा कर दे देंगे आपको। और नेक्स्ट चीज़ आपको जो ध्यान में रखने वाली है वो होगी कि आपको सोलेनॉइड, सोलेनॉइड से क्वेश्चन ज़रूर आएगा, ज़रूर, क्योंकि सोलेनॉइड में आपके बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं कि कैसे इलेक्ट्रोमैग्नेट बनता है, ये, ये टेम्परेरी मैग्नेट मैग्नेटिज्म कैसे शो करता है, या फिर फील्ड लाइंस अंदर कैसी होती हैं। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ये पूछा गया आज तक कि सोलेनॉइड के अंदर फील्ड लाइंस कैसी होती हैं।
ठीक है, ये सब है आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपको अपने टर्म टू के लिए तैयारी करते रहना है। और क्रैश कोर्स हम कर ही रहे हैं, उसमें सारे टॉपिक्स फिर से रिवाइज कर लेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट ही है, उन्हें करके जाना है। और अभी एक दो वीडियोज और आएंगे जिसमें और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, टिल देन अपना ख्याल रखिए। डाउटनट नाइन्थ एंड टेंथ के चैनल को सब्सक्राइब करते रहना बहुत ज़रूरी है, तो जुड़िए रहिए डाउटनट के साथ और फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट क्लास में with so much more interesting questions and theory part. Bye.